हेलो एंड वेल्कम टू मैं चैनल गाईज आप देख रहे हैं इदर टेक्नो बाइक्स और मैं आज फिर से नही रिवीव वीडियो के साथ में और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीवेस जूपिटर 125 CC के बारे में और यह विदाउट डिस्क मॉडल है और आज की इस वीडियो में हम इसमें डीटेल में बात करेंगे और दोस्तों वीडियो के एंड में हम इसके एक्जो सांड के सुनेंगे और इसके प्राइस के बारे में भी बात करेंगे तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें और वीडियो में तक बने रही है और दोस्तों मैंने जो वीडियो शूट कर आई यह दुगर टीवेस में शूट कर आए जो कि गीता बवन इंदौर में अगर आप इंदौर से अंदौर के आसपास से तो आप स्कूटर जाके विजिट कर सकते हैं और टेज्ट ड्रैब भी ले सकते हैं दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सबस्क्राइब जरू करें और बैल अगर्गं को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो में सना कर सकें तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो आपको यहां पर साइन का ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है देखने को और इसका अंदर आपको ड्रम ब्रेक्स के अंदर यहां पर आपको LED लाइट्स भी नहीं मिलेगी जो इसकी सिगनेचर LED लाइट से बहुत ही मिलेगी ख्रोम फिनिश भी आपको देखने को नहीं मिलेगी आपको इस ते कपर दी जाती है क्योंकि विदाव डिस्क मोडल है और सामने के तरह आपको TVS का लोगों देखने को मिल जाती है वाइधर पर आपको क्रोम फिनिश देखने को मिलती है और इसका जो मिंशिल्ड पूरी एकदम वह है ब्लाइक है एकदम ब्लाइक है और नॉर्मल से आपको आपको इंडिकेटर देखने को मिलते हैं आपको डिस्क पर आपको नहीं देखने को मिलती है और यहां प तो यह आपको अनलोग और डीजिटर के काम करती है और बहुत सारे वीचर्स के देखने को मिल जाते हैं और आपको एक्सेटरनल फिलिंग फियूल दिख जाता है यहां पर जो कि बहुत ही अच्छा है और इसका टैंक आगे के तरफ कर दिया गया है यह आप स्विच्च ओपन कर सकते हैं अपने अपनी स्कूटी को स्टार्ट करेंगा यहां पर इसका टैंक कर दिया गया है 5.1 लिटर के आपको यहां पर टैंक के दिखने को मिल जाता है और यह काफी अच्छा है आगी की तरफ है कुछ इसा नुकसान भी नहीं होगा अगर आपकी गाड़े का नीचे पड़ेगा नीचे आपको अपना पहुन आप आसानी से रख सकते हैं और यहां पर भी आपको ब्लैक पर निस देखने को मिल जाती है नीचे की तरफ और इसकी पावर है 8.1 PS की पावर आसके तरफ देखने को मिल जाती है और अगर इसके रेयर बेकिंग सिस्ट्रम की बात की जाए तो आपको यहां पर 132 का ट्रम रेस देखने को मिल जाते हैं जो कि बहुत ही अच्छी कॉलिटी के साथ में आते हैं और मोनासों देखने को मिल जाता है क्राइब पर जो कि बहुत ही अच्छी बात है और देख सकते हैं टीवेस के स्टिकरिंग बैजिंग देखने को मिल जाती है त्रीडी बैजिंग और स्टाइलेगन टेलेम आपको देखने को मिल जाता है जो कि LED है लेट लेम पर बहुत ही अच्छा ब और यहां पर भी आपको एक क्रोंड फिरिश देखने को मिल जाती है यह राज का फूट्रेस रवर ट्रीट्मेंट के साथ में इसका बूट ओपन कर सकते हैं बूट इसका बहुत ही ज़्यादा मिलता है और यह इसका एक हैलाइट पॉंट है क्योंकि इसमें से यहाँ पर अब फ्यूल हटा दिया गया फ्यूल टैंक हटा दिया गया है तो यहाँ पर आपको स्पेस 33 लिटर्स का मिल जाता जिसमें आप अ एक safety feature बताता हूं जो कि एक hidden feature है तो उसलिए देखते हैं इसको अगर आपकी स्कूट का स्केंड डाउन है तो अगर यह आपके तो भी बंद हो जाएगा और अगर आपकी स्कूटी स्टार्ट है और यह डाउन है तो आपकी स्कूटे को बंद कर देगा तो एक safety feature है बहुत ही अच्छा और चलिए इसका आप एक जाओर सम सुनते हैं हम लोग इसका हेलीड हेड्लैम बें यह कुछ इस तरीके से ब्लिंग करता है उपर की तरफ आपको लोग बीम देखने को मिल जाता है और निचे की तरह आप हाई बीम ऐसका लाइट थो भी बहुत ही अच्छा है और नाइट में भी अच्छा लाइट आपको देता है विजसेपों अगर मने स्कूट के बयतां आतुए का एप ऑल्प आप जोके आप करना बश्यों जाने फोलने कोंटेट थे स में लाने वाला हूं तो मेरे साथ बने रही है और देख तरी टेक्नो बाइक्स में मलता हूं किसी नए रिवीव वीडियो में तक तक लिए गुडबाई जय हिन जय भारत बाई बाई